हेलो एवरीवन, मित्रों, हमने RPSC 2nd ग्रेड शिक्षक भर्ती के प्रथम प्रश्न पत्र के लिए मॉडल पेपर के ऊपर अध्ययन की शुरुआत कर चुके हैं। तो आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे जो पहले क्लास हुई थी उसमें हमने सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती के पाँचवें मॉडल पेपर के 50 क्वेश्चन हल कर चुके हैं। आप वो भी क्लास देख लें, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वो क्लास जरूर देखें। मित्रों, आज हम पांचवें मॉडल पेपर के बचे हुए 50 क्वेश्चनों पर चर्चा करने जा रहे हैं, तो आप सभी दोस्त जोड़ लें और सभी दोस्तों को भी जोड़ लें। मित्रों, ये सारे मॉडल पेपर आपके सिलेबस अकॉर्डिंग ही करवाए जा रहे हैं। मैं आपको परीक्षा से पहले 20 से 30 मॉडल पेपर इसी यूट्यूब चैनल पे करवा दूंगा, आप मेरे साथ जुड़े रहें। नमस्कार, मैं राजेंद्र सभी का स्वागत करता हूं Kalam civil service YouTube channel में। सभी दोस्त एक बार वीडियो को लाइक कर दें तथा अपने दोस्तों तक शेयर कर दें और जो नए मित्र जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मित्रों, कलाम सिविल सर्विस के नाम से टेलीग्राम चैनल बना हुआ है, तो वीडियो की आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लें और उसको ज्वाइन करना ना भूलें मित्रों। तो चलते हैं क्वेश्चनों की तरफ। देखिएगा, इससे जो पहले क्लास हुई थी उसमें मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि पृथ्वी पर दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है दोस्तों। तो दूसरा सबसे जो बड़ा महाद्वीप है वो कौन सा हो जाएगा? अटलांटिक महासागर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? अटलांटिक महासागर हो जाएगा। देखिएगा, ये जो ये किसको अलग करता है, ये देखिएगा, इधर यूरोप हो जाता है, इधर कौन सा हो जाएगा हमारा उत्तरी अमेरिका महाद्वीप हो जाएगा, इधर हो जाएगा दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप। इसकी स्थिति जो ऐसी है, एस आकार की स्थिति दोस्तों। तो ये यूरोप को क्या करता है, उत्तरी अमेरिका से अलग करने का कार्रवाई करता है दोस्तों। अटलांटिक महासागर सेकंड हाईएस्ट, सबसे बड़ा ये महासागर है, दूसरा सबसे बड़ा महासागर कौन सा? अटलांटिक है। और दोस्तों आपको सबसे बड़ा जो महासागर है वो तो मुझे आशा है कि वो तो आपको पता ही है दोस्तों, I hope कि वो कौन सा है आप जान गए होंगे इनमें से। तो वो कौन सा हो जाएगा? प्रशांत महासागर हो जाएगा। सबसे बड़ा कौन सा महासागर हो जाता है? प्रशांत महासागर हो जाएगा। सेकंड, सेकंड कौन सा हो जाएगा सबसे बड़ा? तो अटलांटिक महासागर हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चनों की तरफ। देखिएगा, पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर। क्वेश्चन इस प्रकार है, देखिए एक तरफ महाद्वीप दे रखे हैं मित्रों और दूसरी तरफ क्या दे रखे हैं, ये किस नाम से जाने जाते हैं ये दे रखा है, आपको सुमेलित करना है इनको। तो देखिएगा, जो ऑस्ट्रेलिया जो महाद्वीप है ना वो किस नाम से जाना जाता है? अद्भुत वनस्पति एवं पशुओं का अजायब घर के नाम से जाना जाता है। जो अंटार्कटिका महाद्वीप है वो किस नाम से जाना जाता है? विश्व की प्रयोगशाला के नाम से जाना जाता है। अफ्रीका जो महाद्वीप है अंध महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। जो एशिया महाद्वीप है वो सभ्यता का पालना ये भी जाना जाता है दोस्तों। 3 4 और 1 2 ऑप्शन है इसमें, 3 4 ये देखिएगा, ये ऑप्शन इसमें प्राप्त हो गया मैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 3 4 1 2, बी नंबर ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। तो दोस्तों सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, आप एक बार वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें मित्रों। अगला क्वेश्चन देखेगा, विश्व के किन प्रदेशों में गरजते 40 प्रभावित होते हैं दोस्तों। ये पूछा गया आपसे देखिएगा, आपको थोड़ा सा रिमाइंड करा देता हूँ मैं। गरजते देखिएगा, गरजते तो चालीस हैं और प्रचंड पचासा मित्रों नाम सुने होंगे आपने, और चीखता साठा दोस्तों। ये जो है ना, इसका जो आंसर हो जाएगा हमारा कौन सा हो जाएगा, चालीस डिग्री दक्षिणी से पचास डिग्री के अक्षांशों के मध्य क्या होता है, गरजता चालीसा हो जाता है। और पचास डिग्री से लेके और साठ डिग्री तक क्या हो जाता है, प्रचंड पचासा होता है, और साठ से सत्तर के बीच में क्या होता है, और चीखता साठा होता है मित्रों, देखिएगा, है ना। तो सी नंबर ऑप्शन हमारे इसका राइट हो जाता है। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में कौन सा महाद्वीप सेल्फ सागर है दोस्तों? इसमें से पूछा गया है कौन सा महाद्वीप है जो सेल्फ सागर के नाम जाना जाता है दोस्तों। तो कौन सा सागर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका कौन सा, भूमध्य सागर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा दोस्तों, भूमध्य सागर हो जाएगा मित्रों। अब देखिएगा भूमध्य सागर की बात कर लेते हैं। भूमध्य सागर जो अटलांटिक महासागर के संयोजित एक सागर है जो लगभग पूरी तरह से जमीन से घिरा हुआ है, घिरा हुआ है मित्रों। किससे घिरा हुआ है, जमीन से घिरा हुआ है। इसके क्या होता है, उत्तर में जो पश्चिमी यूरोप है ना, दक्षिण यूरोप एवं अनातोलिया, दक्षिण में उत्तरी अफ्रीका तथा पूर्व में लेवेंट है इसके। इसका क्षेत्रफल लगभग कितना है, नौ लाख सत्तर हजार वर्ग मील है। यह एक सेल्फ सागर है दोस्तों। इस नाम क्या है, यह यह एक सेल्फ सागर है मित्रों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ओजोन परत के नष्ट होने का मुख्य कारण क्या है? बहुत बार एग्जाम में ओजोन परत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ओजोन परत का जो मुख्य कारण है नष्ट होने का, तो वो क्या हो जाएगा, क्लोरोफ्लोरो कार्बन ही हो जाती है मित्रों। क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्या कर रही है, ज़्यादा नुकसान पहुंचा रही है किसको, ओजोन परत को। ये धीरे से क्या कर रही है, धीरे धीरे इसको नष्ट करने का कार्य कर, कर रही है दोस्तों। जो सूर्य से जो पराबैंगनी किरणें आती है उससे हमारी सुरक्षा करती है कौन सी, ओजोन परत करती है। जो सी एफ सी जो होती है ना, ये क्या करती है, ओजोन परत में एक छेद का छेद करने में ये उसका कारण, उसका काम कर रही है दोस्तों, जिसका मुख्य कारण क्या है नष्ट होने का, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन कहाँ से उत्पत्ति होती है इसकी, तो देखिएगा जो आप घर में जो रेफ्रिजरेटर वगैरह यूज करते हैं, जो एसी वगैरह एयर कंडीशनर वगैरह जो लगी होती है घर में, उनकी उनसे निकलती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन के ऊपर है, द्वितीय पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया मित्रों? तो द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन का पूछा गया आयोजन कहाँ किया गया था, तो कहाँ किया गया मित्रों, इनमें से बताइएगा, जोहान्सबर्ग में किया गया मित्रों। कहाँ किया गया, जोहान्सबर्ग में किया गया। कौन सा, सेकंड पृथ्वी शिखर सम्मेलन मित्रों। अब देखिएगा शिखर सम्मेलन जो सेकंड में किया गया था, इसे पृथ्वी सम्मेलन 2002 के नाम से भी जाना जाता है मित्रों। इसको किस नाम से जाना जाता है, पृथ्वी सम्मेलन 2002 के नाम से भी जाना जाता है। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है दोस्तों? जो उत्तरी महाद्वीप है उसमें पूछा गया सबसे जो लंबी नदी है वो कौन सी है, तो कौन सी हो जाएगी, वो हो जाएगी मिसिसिपी मिसौरी नदी हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी, मिसिसिपी मिसौरी नदी हो जाएगी। 6240 वर्ग किलोमीटर इसकी क्या है, इसकी लंबाई है। उद्गम स्थल है रेड रॉक क्षेत्र पड़ता है दोस्तों, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर है दोस्तों।
और ये मैक्सिको की खाड़ी में गिरती है मित्रों। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्न में से किस देश की जनसंख्या 2011 में सर्वाधिक थी? इनमें से पूछा गया कि निम्न में से इनमें से कौन सा देश है जिनकी संख्या 2011 के अनुसार सर्वाधिक थी? तो इनमें से किसकी संख्या सर्वाधिक थी? तो ब्राजील की थी सर्वाधिक जनसंख्या, उन्नीस पॉइंट पचहत्तर करोड़ थी ब्राजील की जनसंख्या। उसके बाद में किसकी थी इनमें से? बांग्लादेश की, जापान की, जर्मनी, जैसे लिखे हुए हैं उनके हिसाब से ये सही लिखे हुए मित्रों। तो सर्वाधिक जनसंख्या किसकी? तो 2011 के अनुसार ब्राजील की थी। अब देखिएगा राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार की बात कर लेते हैं। पर्यावरण की दृष्टि से देश के कम से कम कितने प्रतिशत पर वनों का आवरण आवश्यक है? तो देश के कितने प्रतिशत वनों का आवरण आवश्यक है? तो 33 प्रतिशत पर क्या है, वनों का आवरण आवश्यक है मित्रों। अब देखिएगा अगला क्वेश्चन है 59 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है। कौन सा तट भारत के पश्चिमी तट का भाग नहीं है? आपको आपको बताना है इनमें से कि कौन सा जो तट है भारत के जो पश्चिमी तट का भाग नहीं है। तो जो पश्चिमी तट का भाग नहीं है इनमें से देखिए कौन सा है, कोरोमंडल जो तट है वो पश्चिमी तट का भाग नहीं है मित्रों। तो वो किसका भाग है? देखिएगा कोरोमंडल जो तट है ना वो भारत के पूर्वी तट के ऊपर है दोस्तों। कहाँ पर है ये? भारत के पूर्वी तट के ऊपर है। और पूर्वी तट की बात कर लूँ, आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु राज्य में स्थित है दोस्तों। ये तट कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु राज्य के अंदर स्थित है दोस्तों। जो बंगाली खाड़ी के बिल्कुल ये क्या है, निकट है मित्रों, कोरोमंडल तट। जो बाकी जो जो तट है ये किसके, भारत के, ये पश्चिमी तट के भाग है मित्रों। अगला क्वेश्चन देखेगा, जुलाई के जुलाई में अंत उष्ण कटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र स्थित होता है। जुलाई में पूछा गया मित्रों, तो जुलाई में कौन सा हो जाएगा? 20 डिग्री उत्तर से 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास ये उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र स्थित होता है। तो डी नंबर इसका आंसर राइट हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है, भारत का दक्षिणतम बिंदु कहाँ स्थित है? क्वेश्चन पूछा गया है, सिंपल क्वेश्चन है, भारत का दक्षिणतम बिंदु पूछा गया आपसे। तो देखिएगा ग्रेट निकोबार इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ग्रेट निकोबार इसका आंसर हो जाएगा। ग्रेट निकोबार के अंदर एक पॉइंट पड़ता है, कौन सा पॉइंट है? इंदिरा पॉइंट है नाम से जाना जाता है, जो कि ग्रेट निकोबार द्वीप के अंदर स्थित है। तो ग्रेट निकोबार द्वीप के अंदर इंदिरा पॉइंट है छह डिग्री चार मिनट के ऊपर दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? एक तरफ जलप्रपात दिए हुए हैं, दूसरी तरफ क्या दे रखी है, नदी आपकी दे रखी है। इनमें से पूछा गया युग्म सुमेलित है दोस्तों, तो कौन सा युग्म सुमेलित है ये पूछा गया आपसे, कौन कौन सा युग्म सुमेलित है? देखिएगा कपिल धारा जो है ना, कपिल धारा जो प्रपात है वो कौन सा हो जाएगा आपका? कपिल धारा प्रपात वो हो जाएगा आपका कपिल धारा जो प्रपात है वो मध्य प्रदेश में नर्मदा नर्मदा नदी पर स्थित है दोस्तों। कपिल धारा जो प्रपात है वो कहाँ पर है? नर्मदा नदी के ऊपर स्थित है दोस्तों। ये तो फिर नहीं हुआ सुमेलित है। अब कौन सा जोग प्रपात है? ये शरावती नदी के ऊपर स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है ये जोग प्रपात? है शरावती नदी पर स्थित है दोस्तों। वो कहाँ पर है? कर्नाटक के अंदर है दोस्तों। कहाँ देखिएगा, कर्नाटक के अंदर ये जोग है प्रपात है। शिव समुद्रम प्रपात कहाँ पर है? ये कावेरी नदी के ऊपर स्थित है दोस्तों। कहाँ पर है? कावेरी नदी के ऊपर है। ये भी कहाँ पर है? कर्नाटक के अंदर मांड्या जिला पड़ता है, वहां पर स्थित है दोस्तों। तो दो नंबर और तीन नंबर हमारा युगम है, ये सुमेलित है दोस्तों। तो एक नंबर नहीं है तो दो और तीन ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा मित्रों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेताओं व उनके दलों की टीमों में कौन सा सुमेलित नहीं है पूछा गया आपसे, तो कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा है देखिएगा। लालू प्रसाद यादव राष्ट्रीय जनता दल ये सही है, रामविलास पासवान लोक जनशक्ति पार्टी ये भी सही है, ममता बनर्जी तृणमूल कांग्रेस है दोस्तों ये भी सही है। और महाराष्ट्र जो नवनिर्माण सेना की स्थापना नवंबर 2006 को राज ठाकरे द्वारा की गई दोस्तों। किसके द्वारा की गई थी? राज ठाकरे। ये बाल के बाल ठाकरे द्वारा लिखी हुई है, तो, तो देखिएगा थोड़ा सा ये ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। तो गलत पूछा गया कौन सा सम्मिलित नहीं है, तो एक नंबर ऑप्शन है इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? कौन से भाग में पाया जाएगा? तो देख आपको दैनिक तापांतर का मतलब ये है कि दिन में अधिक गर्मी पड़नी और रात को अधिक ठंड पड़नी दोस्तों। तापांतर के अंदर क्या है, ज़्यादा गैप हो जाना दोस्तों, उसकी बदलते हैं दैनिक तापांतर। तो राजस्थान के मरुस्थल क्षेत्रों में ये पाया जाता है दोस्तों। जो मरुस्थल क्षेत्र है वो दिन में बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, उनका टेम्परेचर वहाँ का बढ़ जाता है, और जो रात को क्या होते हैं ये मरुस्थल क्या होते हैं, ज़्यादा ठंडा हो जाते हैं, उनका टेम्परेचर बिल्कुल ही डाउन चला जाता है। तो दैनिक तापांतर दोनों में अंतर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? प्रमुख नदी दे रखी है और की सहायक नदियां दे रखी है, तो कौन सा सुमेलित नहीं है पूछा गया आपका। तो देखेगा गंगा नदी की सहायक नदी है कौन सी? यमुना नदी, ये तो बिल्कुल सही है, ये सही है हमारा। यमुना की सहायक नदी कौन सी है? चंबल है। और मानस की कौन सी है? ब्रह्मपुत्र हो जाएगी। और गोदावरी देखिए, गोदावरी दे रखी है गंडक, तो गोदावरी की ये जो गंडक नदी है ना, ये सहायक नदी नहीं है। गंडक किसकी है फिर? गंडक किसकी है? गंगा नदी की सहायक नदी हो जाती है। जो गंडक है किसकी नदी हो जाएगी? गंगा की ये सहायक नदी हो जाती है। अब बात कर लें गोदावरी की बात कर लूँ तो दक्षिणी भारत की प्रमुख नदी है गोदावरी। कौन सी है ये? दक्षिणी भारत की प्रमुख नदी है। इसकी सहायक नदी की बात आपको या थोड़ा सा रिमाइंड करवा देता हूँ। पेनगंगा, पूर्णा है ना, वर्धा, वेनगंगा, पेनगंगा, इंद्रावती, ये किसकी सहायक नदी है? ये गोदावरी की सहायक नदी है। जो गंडक है वो किसकी सहायक नदी है? वो गंगा की सहायक नदी है, याद करिएगा, है ना। तो अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के राष्ट्रपति के संदर्भ में सही नहीं है? तो इनमें से बताना है जो भारत के राष्ट्रपति के संदर्भ में सही नहीं है, वह संसद के किसी भी सदन को विघटित कर सकता है, तो यही सही नहीं है मित्रों, वो संसद के किसी सदन को विघटित नहीं कर सकता है, आपको पता है इस चीज़ का। तो पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। देखिएगा आगे, वह दोनों सदनों में अभिभाषण और संदेश भेजने का अधिकार रखता है, भी ये सही है। वह दोनों सदनों का या किसी सदन का सत्रावसान कर सकता है, ये भी सही है। वह अनुच्छेद 108 के अधीन कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है, ये भी सही है। तो ये सही नहीं है, वह संसद किसी भी सदन को विघटित कर सकता है दोस्तों, वह विघटित नहीं कर सकता है। तो एक नंबर ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। भारत सरकार अधिनियम 1919 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक असत्य है? इनमें से बताना है जो 1919 का जो अधिनियम था, भारत सरकार अधिनियम जो अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था, तो उसकी बात कर लेते हैं। तो उसके अंदर पूछा गया है इनमें से कौन सा असत्य है दोस्तों। द्विसदनात्मक विधानमंडल आरंभ किया गया, ये सही है। उस सदन को राज्यसभा परिषद कहा गया, ये भी सही है। निम्न सदन को विधानसभा कहा गया, ये भी बिल्कुल सही है 1919 के अधिनियम के अंदर। कौन सा सम्मिलित नहीं है? फिर विधानसभा का कार्यकाल 5 वर्ष निश्चित किया है दोस्तों, उसमें कुछ भी निश्चित नहीं किया गया था, ये नहीं है दोस्तों। तो डी नंबर ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। लोकसभा में सरकारी दल का मुख्य सचेतक कौन होता है दोस्तों? लोकसभा में पूछा गया है तो सरकारी, जो सरकारी गवर्नमेंट जो कर्मचारी होता है उसकी तरफ से, तो गवर्नमेंट कर्मचारी कौन होता है मुख्य इसके अंदर? तो कौन हो जाता है? संसदीय कार्य मंत्री होता है। कौन सा होता है दोस्तों? संसदीय कार्य मंत्री हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखेगा, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत संशोधन किया जा सकता है दोस्तों? जब भारतीय जो संविधान होता है उसमें संशोधन होता है, बार बार होता है, देखा होगा आपने, है ना। तो जो संशोधन होता है वो कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत ये इसमें लिखित है कि हम संशोधन कर सकते हैं, कौन से अनुच्छेद में इसकी विवरण दिया गया है? तो कौन से अनुच्छेद में दिया गया आपका? तो 368 में दिया गया मित्रों। कौन से में दिया गया? 368 में ये बात दी गई, दी गई है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेगा, भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था मित्रों? भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष पूछा गया आपसे, तो सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, इसका जो आंसर हो जाएगा वो कौन था? राजेंद्र प्रसाद भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष है दोस्तों, स्थायी अध्यक्ष के रूप में इन्हें चुना गया था। देखिएगा जो सच्चिदानंद सिन्हा था वो अस्थायी अध्यक्ष थे भारत की संविधान सभा के, तो जो भारत की संविधान सभा के जो अध्यक्ष हैं वो राजेंद्र प्रसाद ही हैं। भारतीय संविधान में जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिया गया दोस्तों। भारतीय जो संविधान के अनुसार जम्मू कश्मीर राज्य को जो विशेष दर्जा दिया गया था वो कौन सा अनुच्छेद है जो कि अब वर्तमान में वो अनुच्छेद वो कार्यरत नहीं है मित्रों। 9 दिसंबर 1900 क्या होता है ये देखिएगा, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 370 के अंतर्गत क्या होता है, जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिया गया था। कौन सी धारा थी वो? अनुच्छेद 370 दोस्तों और 35 ए दोस्तों, 35 ए और 370 धारा को दोनों को यहाँ से अभी फिलहाल मोदी सरकार ने वहाँ को उसको हटा दिया गया है, अभी विशेष दर्जा नहीं दिया गया है। देखिएगा पाँच अगस्त 2019 की बात है, जम्मू कश्मीर का विशेष राज्य का दर्जा प्रदान करने वाला अनुच्छेद जो 370 है उसको वहाँ से क्या कर लिया, अभी समाप्त कर दिया है। तो ये भी आपके दिमाग में रहनी चाहिए बात। मौलिक अधिकारों की सूची में दूसरा स्थान किस अधिकार को दिया गया दोस्तों? जो मौलिक अधिकार है हमारे 12 से लेकर 35 तक जो मौलिक अधिकार है, फंडामेंटल जो राइट है, उसमें पूछा गया है जो अलग-अलग बने हुए हैं, पोर्शन बने हुए हैं, उसकी में पूछा गया तो सेकंड जो है वो किस नाम से जाने जाते हैं? तो सेकंड जो किस नाम से जाने जाएंगे दोस्तों, वो जाने जाएंगे आपके स्वतंत्रता के अधिकार दो। तो पहला जो किस नाम से जाना जाता है, पहला समानता का अधिकार के नाम से जाना जाता है, दूसरा किस नाम से जाना जाता है, स्वतंत्रता का अधिकार के नाम से जाना जाएगा। दूसरा पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, लगा लीजिएगा, हर बार एग्जाम में आ जाता है ये। भारतीय संविधान में संघ में अवशिष्ट शक्तियां निहित करके किसका अनुसरण किया गया है? तो किसका अनुसरण किया गया, कौन से संघ जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो कहाँ से ली गई है? तो कनाडा की प्रणाली का हमने अनुसरण किया है दोस्तों। किसकी प्रणाली किया है? कनाडा की प्रणाली का अनुसरण किया है। देखिएगा क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिहाज से मित्रों। अगला क्वेश्चन, मूल अधिकारों से संबंधित जनहित याचिका दायर की जा सकती है। यदि मूल अधिकार का कहीं हनन हो जाए तो जनहित याचिका कहाँ दायर की जा सकती है? मूल अधिकार से यदि कहीं यदि उससे उसका हनन होता है तो कहाँ करेंगे? उच्चतम व उच्च दोनों न्यायालयों में कर सकते हैं। यदि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों में इसकी सुनवाई हो सकती है मित्रों। तो ये क्वेश्चन भी आपके इंपॉर्टेंट होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखेगा, देश का सर्वाधिक एकीकृत व आधुनिक इस्पात कारखाना है कौन सा है? सर्वाधिक और आधुनिक इस्पात कारखाना दोस्तों, तो कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका विशाखापत्तनम हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? विशाखापत्तनम हो जाएगा। उन्नीस सौ तिहत्तर की बात है, देखिएगा सरकार ने क्या किया, steel authority of India limited जिसे सेल कहते हैं दोस्तों, की स्थापना करी थी, है ना। और सार्वजनिक क्षेत्र में क्या सभी इस्पात कारखानों का स्वामित्व व प्रबंध सेल के हाथ में ही है मित्रों। किसके हाथ में है? सेल के हाथ में है। ये भी इंपॉर्टेंट है आपके। राजकोषीय घाटे से क्या तात्पर्य? यदि राजकोष के अंदर घाटा हो जाता है तो उसका तात्पर्य इनमें से क्या है? तो इनमें तात्पर्य कुल जो व्यय होता है ना, राजस्व प्राप्तियां होती है प्लस विनिवेश से प्राप्तियां जो होती है ना, वो कल क्या कहलाता है? कुल व्यय कहलाएगा आपका। तो राजकोषीय घाटे से इसका तात्पर्य यही होता है मित्रों। अगला क्वेश्चन देखेगा, और संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा अंग अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों को चुनता है? कौन सा इसमें से है जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय को चुनता है? तो वो हो जाएगी कौन सा? महासभा हो जाएगी। कौन सा हो जाएगा दोस्तों? महासभा हो जाएगी।
अब संयुक्त राष्ट्र संघ के जो अंग है महासभा के कार्य देख लो। सुरक्षा परिषद की स्तुति पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों और नए सदस्यों की योग्यता और महासचिव की नियुक्ति, राष्ट्र संघ का बजट पारित करना इत्यादि इसके क्या है प्रमुख कार्य हैं मित्रों। अब जो संयुक्त राष्ट्र संघ है जिसे यूएनओ की कहते हैं दोस्तों, इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। इसके छह अंग होते हैं दोस्तों। कितने अंग हैं इसके? छह अंग है। जैसे महासभा कर लो, है ना, प्रन्यास परिषद हो जाता है, सचिवालय हो जाएगा, सुरक्षा परिषद हो जाएगी, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय हो जाएगा, आर्थिक व सामाजिक परिषद हो जाएंगे दोस्तों। ये इसके क्या है? ये इसके छह न्यायालय हैं। किसके हैं ये? ये यूएनओ के हैं मित्रों। किसके हैं? यूएनओ के। इसकी स्थापना बार बार पूछ ली जाती है, बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, तो देख लीजिएगा यूएनओ थोड़ा सा। अगला क्वेश्चन देखेगा, कौन सा जोड़ा गलत है? एक तरफ के दे रखी है राज्य और एक तरफ दे रखी है स्थानीय कृषि दे रखी है आपसे। उसमें पूछा गया कौन सा जोड़ा है जो असुमेलित है, मतलब गलत है। केरल, केरल के अंदर जो कृषि होती है पूनम कहते हैं मित्रों। आंध्र प्रदेश के अंदर जो होती है उसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको? पोंडू कहते हैं। और झारखंड में जो होती है ना खील, उसको खील नहीं कहते दोस्तों। खील कहाँ कहते हैं? देखेगा जो खील है ना, वो खील खेती कहाँ होती है? जो खील खेती होगी हिमालय क्षेत्र में जो खेती होती है ना, उसको बोलते हैं खील खेती बोलेंगे। क्या बोलेंगे? खील खेती हिमालय जो क्षेत्र में होती है। तो ये सुमेलित नहीं है मित्रों, देख लीजिएगा। इसके अलावा और भी खेती जैसे वालरा है ना, ये दक्षिण पूर्वी राजस्थान के भाग में होती है। इसके पूनम ये केरल में हो जाएगी, कुमारी जो पश्चिमी घाट में होती है। ऐसे बहुत सारे जो खेती है जो अलग अलग भारत में अलग नामों से जानी जाती है। सुमेलित कीजिएगा, एल्यूमिनियम कंपनी और उनकी अवस्थिति दे रखी है आपको, ये सुमेलित करना है। इसमें एल्यूमिनियम जो कंपनी दे रखी है वो उनका कहाँ पे ये स्थित हैं। तो देखिएगा इसमें आप सबसे पहले बालको की बात कर लें। जो बालको है ना, ये कोरबा के अंदर है दोस्तों। कहाँ पे है? कोरबा। और नालको कहाँ हो जाएगी आपकी? नालको हो जाएगी आपकी कोरापुट के अंदर। और इंडालको, इंडालको सॉरी, इंडालको सॉरी कहाँ जाएगी दोस्तों? इंडाल इंडालको हो जाएगी हीराकुंड के अंदर। और हिंडालको कहाँ जाएगी? रेनकूट में हो जाएगी। तो तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, बी नंबर ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। ये इनका सुमेलित है मित्रों, देखिएगा, है ना। ये जो कोरबा है ना, ये आप पूछोगे सर कोरबा कहाँ है? ये कोरबा, कोरबा कहाँ पड़ता है? ये छत्तीसगढ़ के अंदर है दोस्तों। कहाँ पर है ये? ये छत्तीसगढ़ के अंदर है। और कोर, कोरापुट है, ये कोरापुट है कहाँ पर? ये कोरापुट जो है ये है आपका उड़ीसा के अंदर दोस्तों। तो कोरापुट कहाँ हो जाएगा आपका? उड़ीसा के अंदर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेगा, भारत में कच्चे कोयले के कुल उत्पादन में, में वर्ष 2020 की तुलना में वर्ष 2021 में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? ये पूछा गया आपसे क्वेश्चन है। तो वृद्धि कितने की होती है? बारह पॉइंट चौबीस प्रतिशत की क्या होती है? वृद्धि होती है मित्रों, बारह पॉइंट चौबीस प्रतिशत की वृद्धि होती है। अब क्वेश्चन शिक्षा मनोविज्ञान से क्वेश्चन है, देखेगा बिग फाइव का सिद्धांत किसने दिया मित्रों? बिग फाइव का जो सिद्धांत है वो किसने दिया था? तो बिग फाइव का जो सिद्धांत देने वाले थे वो कौन थे? वो थे वो कौन थे मित्रों? बिग फाइव का जो सिद्धांत देने वाले थे वो थे आलपोर्ट दोस्तों। कौन से थे? आलपोर्ट थे बिग फाइव का सिद्धांत देने वाले मित्रों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, व्यक्तित्व विभिन्नता होती है। ये पूछा गया क्वेश्चन आपसे, व्यक्तित्व विभिन्नता होती है, ये क्वेश्चन है देखिएगा। अब जो एक थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा दोस्तों, जो बिग फाइव का सिद्धांत है ये मैकरे एवं क्रोस्टा ने दिया दोस्तों। किसने दिया था? ये मैकरे और क्रोस्टा ने दिया था मित्रों। किसने दिया था? मैकरे और क्रोस्टा, ये आलपोर्ट ने नहीं दिया था। देखिएगा अगला क्वेश्चन देखिएगा, व्यक्तित्व विभिन्नता होती है। व्यक्तित्व विभिन्नता क्या होती है मित्रों? जो व्यक्तित्व विभिन्नता होती है वो व्यक्तिगत भी होती है, क्या होती है? व्यक्तिगत भी होती है, शारीरिक भी होती है दोस्तों, और बौद्धिक भी होती है व्यक्ति विभिन्नता। तो इसका जो आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी हो जाएगा इसका आंसर, है ना। व्यक्तिगत व्यक्तिगत भी होती है, शारीरिक भी होती है और बौद्धिक भी होती है। हम्म, अगला क्वेश्चन देखेगा, बाल्यावस्था में व्यक्तित्व होता है। बाल्यावस्था में जो व्यक्तित्व होता है वो क्या होता है? बाल्यावस्था में देखिएगा, बाल्यावस्था में जो व्यक्तित्व होता है ना वो होता है बहिर्मुखी होता है मित्रों। कैसा होता है? वो होता है बहिर्मुखी होता है। अब देखो शेष अवस्था में बालक क्या होता है? अंतर्मुखी होता है, है ना। और बाल्यावस्था में क्या होता है? बाह्य जगत में रुचि लेता है दोस्तों। किसमें लेता है? बाह्य जगत में रुचि लेता है, इसलिए उसका जो व्यक्तित्व होता है कैसा होता है? बहिर्मुखी होता है, इसलिए उसका व्यक्तित्व क्या होगा? बहिर्मुखी कहलाएगा। ये क्वेश्चन देख लीजिएगा। केटल के व्यक्तित्व कारकों में व्यवहारशील व्यक्तित्व के लिए कौन सा कारक बताया गया है? कि तो केटल के अनुसार पूछा गया आपसे, तो सोलह कारक बताए गए हैं मित्रों, सोलह कारक बताए गए हैं। और व्यवहारशील व्यक्तित्व के लिए कौन सा कारक बताया गया है? वो बताया गया एम दोस्तों। कौन सा बताया गया? एम बताया गया। किसके लिए? व्यवहारशील व्यक्तित्व के लिए एम बताया गया है। देखिएगा ये क्या होते हैं? व्यक्ति होते हैं जो इनके परस्पर विरोधी गुण क्या होते हैं? इनके कल्पनाशील होते हैं दोस्तों। कैसे होते हैं? कल्पनाशील होते हैं। निम्न में से कौन सा व्यक्तित्व का प्रकार युंग के वर्गीकरण में है? तो युंग के जो वर्गीकरण है उनमें कौन सा है देखिएगा। युंग ने इसमें तीन वर्गीकरण दिए दिए थे दोस्तों। कौन से वर्गीकरण? तीन प्रकार के वर्गीकरण दिए थे युंग ने। तो अंतर्मुखी दिया था और बहिर्मुखी दिया था, उभयमुखी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर आंसर हो जाएगा राइट आपका। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मनोविज्ञान के शिक्षण में ध्यान रखा जाता है। जो मनोविज्ञान का शिक्षण में क्या ध्यान रखा जाता है? एक तो देखिएगा मनोविज्ञान का जब शिक्षण करते हैं अपन तो मनोविज्ञान क्या ध्यान रखते हैं? रुचि का ध्यान रखा जाता है दोस्तों, योग्यता का भी ध्यान रखा जाता है और अभी क्षमता का भी ध्यान रखा जाता है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो मनोविज्ञान के शिक्षण में ये तीनों बातों का अपन ध्यान रखते हैं। अगला क्वेश्चन देखेगा, प्रश्नावली विधि क्या है? ये क्वेश्चन है, प्रश्नावली विधि है क्या मित्रों? जो प्रश्नावली विधि है वो क्या हो जाएगी? प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करने, समस्या संबंधी तथ्य एकत्रित करना है दोस्तों। क्या करना है? प्रश्नावली विधि क्या होती है? प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करने और समस्या संबंधी तथ्य एकत्रित करना होती है, प्रश्नावली विधि होती है। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, शिक्षा व्यक्ति की उन सभी योग्यताओं का विकास है जिनके द्वारा वह अपने वातावरण पर वातावरण पर नियंत्रण करने की क्षमता प्राप्त करता है तथा अपने संभावनाओं को पूर्ण करता है। उपरोक्त परिभाषा किसने दी थी मित्रों? ये जो उपरोक्त परिभाषा है ये देने वाले व्यक्ति कौन थे? ये थे मित्रों जॉन ड्यूकी थे दोस्तों। कौन थे? जॉन ड्यूकी। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों। तो ये परिभाषा भी देख लीजिएगा। क्रिया प्रसूत अनुकूलन में पुनर्बलन पर निर्भर करता है। तो क्रिया प्रसूत जो अनुबंधन है, अनुबंधन है, तो देखिएगा जो क्रिया प्रसूत अनुबंधन को टाइप आर अनुबंधन भी कहते हैं, ये देख लीजिएगा। क्या कहते हैं? आर अनुबंधन में कहते हैं दोस्तों। इसमें क्या होता है? अनुक्रिया महत्वपूर्ण होती है। क्या होती है? अनुक्रिया महत्वपूर्ण होती है। जबकि निश्चित क्या होती है? अनुक्रिया की जाती है तभी पुनर्बलन होता है। निश्चित क्या की जाती है? अनुक्रिया की जाती है और तभी क्या होता है? पुनर्बलन दिया जाएगा मित्रों। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर आंसर, अनुक्रिया की अनुक्रिया की प्रकृति पर यह है निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सा प्रयास व त्रुटि सिद्धांत के जनक है दोस्तों? प्रयास एवं त्रुटि जनक के पूछे गए कौन से जनक है मित्रों? वो हो जाएंगे थोरनडाइक हो जाएगा। कौन हो जाएगा? थोरनडाइक, इसका राइट आंसर हो जाता है मित्रों। देखिएगा प्रयास इस थोरनडाइक ने क्या किया था? 1913 में दिया था। ये कब दिया था? प्रयास त्रुटि सिद्धांत कब दिया था? 1913 में दिया था। इसमें क्या है, इस व्यक्ति में क्या होता है, देखो इस सिद्धांत में क्या होता है, व्यक्ति प्रयास करता है और त्रुटि के माध्यम से सीखता है। जैसे जैसे प्रयास करता रहेगा वैसे वैसे त्रुटि कम होती जाएगी और ऐसा एक समय ऐसा आएगा जब त्रुटि शून्य हो जाती है और सीखने की प्रक्रिया क्या हो जाती है, पूर्ण हो जाती है मित्रों। 1913 में ये सिद्धांत दिया था थोरनडाइक ने। सीखना सिद्धांतों, सीखना आदतों, ज्ञान और अभि-, अभिव्यक्तियों का अर्जन है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी जाती है? तो ये परिभाषा दी जाती है क्रो एंड क्रो के अनुसार ये परिभाषा दी जाती है। तीन नंबर ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। थोरनडाइक के अनुसार निम्न में से कौन सा बुद्धि का प्रकार है? इनमें से थोरनडाइक के अनुसार पूछा गया है इनमें से बुद्धि का प्रकार कौन सा है? तो मूर्त बुद्धि भी है दोस्तों थोरनडाइक के अनुसार, अमूर्त बुद्धि भी है, इसने ये भी दिया, सामाजिक बुद्धि भी है। तो उपयुक्त सभी प्रकार की इनके बुद्धि का सिद्धांत इन्होंने प्रकार बताया है मित्रों। बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? बुद्धि का जो बहुकारक सिद्धांत है वो किसके द्वारा प्रतिपादित किया जाता है? वो किया जाता है आपके थोरनडाइक के अनुसार ही बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत प्रतिपादित किया जाता है। बुद्धि लब्धि ज्ञात करने का सूत्र जो था सर्वप्रथम प्रस्तुत किया गया था, कब प्रस्तुत किया गया था? बुद्धि लब्धि जो ज्ञात करने का सूत्र की बात कर लें वो कब दिया गया था? सबसे पहले वो दिया गया था 1912 में दिया गया था मित्रों। कब दिया था? 1912 में दिया गया था। बुद्धि के समूह कारक सिद्धांत के प्रतिपादक थे दोस्तों। बुद्धि के समूह जो कारक है उसके सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो हो जाएंगे थर्स्टन हो जाएगा। कौन हो जाएगा दोस्तों? वो हो जाएंगे थर्स्टन हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा। बुद्धि का जो क्या है समूह कारक सिद्धांत के प्रतिपादक है मित्रों, कौन है? थर्स्टन।
निम्न में से कौन सी आदतों की विशेषताएं हैं मित्रों? निम्न में से कौन सी आदतों की विशेषताएं, ये पूछा गया क्वेश्चन आपसे। देखेगा एक रूपता हो जाती है इसकी विशेषताएं कौन सी हो जाएगी? एक रूपता हो जाएगी, तत्परता हो जाती है, सुगमता तथा सुविधा भी हो जाती है। तो डी नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। ये सारी क्या है इसकी विशेषताएं हैं मित्रों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सा कारक आत्म प्रत्यय को प्रभावित करता है? कौन सा कारक है जो आत्म प्रत्यय को प्रभावित करता है? तो कौन सा करेगा आत्म प्रत्यय को प्रभावित करने वाला कारक? परिपक्वता ये भी करता है, बौद्धिक योग्यता ये भी प्रभावित करता है, सीखने के अवसर ये भी प्रभावित करता है। तो उपरोक्त डी आंसर इसका राइट हो जाता है। इस 97 क्वेश्चन का आंसर डी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा नकारात्मक अभिप्रेरणा का उदाहरण है दोस्तों? वीडियो को अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले मित्रों। निम्न में से कौन सा नकारात्मक अभिप्रेरणा का उदाहरण है? तो नकारात्मक अभिप्रेरणा का उदाहरण कौन सा हो जाएगा हमारा? वो हो जाता है प्रशंसा हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? नकारात्मक उदाहरण का देखेगा प्रशंसा मित्रों। अब बाह्य अभिप्रेरणा को नकारात्मक अभिप्रेरणा भी कहते हैं मित्रों। जब बालक बाह्य प्रभाव से कोई कार्य करता है जैसे मान लो ना, तो वह नकारात्मक अभिप्रेरणा से क्या हो जाता है? प्रेरित हो जाता है। जैसे पुरस्कार, दंड, निंदा, प्रशंसा है ना की भावना आदि इसके क्या उदाहरण हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर आंसर इसका सही हो जाएगा। निम्न में से किस अवस्था को शेष अवस्था की पुनरावृत्ति भी कहा जाता है? इनमें से बताना है जो शेष अवस्था की पुनरावृत्ति भी कहते हैं। तो किसे कहते हैं मित्रों? किशोरावस्था को क्या कहते हैं? शेष अवस्था की पुनर्वर्ता कहते हैं दोस्तों। पुनरावृत्ति भी शेष अवस्था की कहते हैं किशोर अवस्था को। सौ क्वेश्चन नंबर देखिएगा, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का प्रमुख कारण है दोस्तों। व्यक्तिगत जो विभिन्नताएं होती है उसका प्रमुख कारण क्या होता है? उसका होता है वंशानुक्रम होता है दोस्तों। क्या होता है? वंशानुक्रम इसका क्या होता है? प्रमुख कारण होता है मित्रों। बालकों में क्या है, पाई जाने व्यक्ति जो विभिन्नता है उसका प्रमुख कारण ही सबसे ज़्यादा वंशानुक्रम होता है दोस्तों। अलग अलग वंश के अलग अलग विभिन्नताएं पाई जाएगी। आज का क्वेश्चन है दोस्तों, स्वेज नहर जो है वो किसको जोड़ती है? इसमें आपको आंसर बताना है। तो देखिएगा, दे रखा है आपके सामने, ऑप्शन दे रखे हैं, तो देखिए बता दीजिएगा। इसका जो आंसर देना आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो कैसा लगा और वो भी आप कमेंट बॉक्स में मुझे आप बता दें मित्रों। वीडियो को अंत तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.